नमस्कार किसान भाइयों, आपका एस टी आर खेती में एक बार फिर से स्वागत है। दोस्तों, कुछ किसान भाई हाइब्रिड किस्मों की गेहूं की प्रजातियों की बुआई करते हैं तो कुछ किसान भाई देसी किस्मों की भी बुआई करते हैं। तो दोस्तों, आज जो हम जानकारी लेकर आए हैं हाइब्रिड किस्म की कुछ अच्छी प्रजातियों के बारे में यहाँ पर आपको बताने वाले हैं। तो यदि हाइब्रिड किस्म का आप चुनाव करना चाहते हैं और हाइब्रिड किस्म की गेहूं की बुआई करना चाहते हैं तो ये वीडियो आपके लिए बहुत खास होने वाला है, क्योंकि इसमें हम कुछ ऐसी ही अच्छी प्रजातियों के बारे में बताएंगे जिनकी बुआई करके आप निश्चित ही अच्छी उपज ले सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, देर न करते हुए हम इसी टॉपिक पर बात करते हैं। लेकिन दोस्तों, आप लोगों से अनुरोध है, यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को subscribe ज़रूर कर लीजिएगा और बेल आइकन भी दबा दीजिएगा, जिससे आपको अच्छी अच्छी जानकारी खेती संबंधित मिल सके। और दोस्तों, वीडियो यदि आपको ये पसंद आता है तो लाइक ज़रूर कर देना और शेयर भी कर देना। तो चलिए दोस्तों, हम सीधे बात शुरू करते हैं। दोस्तों, हाइब्रिड की किस्में जो हमने चार पांच चुनाव किया है वो आपके लिए बेहतर हैं, बेहतर उपज दे देंगी। उनकी जानकारी दोस्तों हम देंगे, लेकिन उसके पहले थोड़ा हम आपको बता देते हैं। दोस्तों, क्या आपको पता है कि सबसे पहले भारत में गेहूं की हाइब्रिड किस्म कौन आई थी? यदि नहीं पता है तो दोस्तों आप जान लीजिए कि महिको कंपनी ने सबसे पहले गेहूं की हाइब्रिड किस्म मार्केट में उतारा था, जिसका नाम था प्रथम सेवेंटी सेवेंटी, और इसकी काफ़ी किसानों ने बुआई किया और काफ़ी पसंद की गई। आज भी काफ़ी किसान भाई इस प्रजाति की बुआई करना पसंद करते हैं, क्योंकि अच्छी कंपनी की प्रजाति है और अच्छा उत्पादन भी दे देती है। तो बहुत से किसान भाई दूसरी कंपनी का दूसरा बीज बुआई करने की तरफ सोचते भी नहीं हैं और वो इन्हीं कंप यानी वो महिको कंपनी का ही और प्रथम सेवेंटी सेवेंटी बीज की ही बुआई करते हैं। लेकिन दोस्तों, इसी बीच में काफ़ी कंपनियों ने की होड़ लग गई और बहुत सी कंपनियां हाइब्रिड बीज को मार्केट में उतार दिया, लेकिन बहुत सी कंपनियों के बीज आज मार्केट में नहीं दिखाई पड़ते हैं। तो कुछ ऐसी चार पांच कंपनियां हैं जिनके बीज हाइब्रिड किस्म के काफ़ी किसानों को पसंद आ रहे हैं, जिसमें से महिको का ही एक बीज है जिसको mahyco goal नाम से जानते हैं। तो दोस्तों, ये सब जानकारी हम आगे आपको बताएंगे, लेकिन उसके पहले थोड़ा हम जो प्रजातियां लिया हैं उनके बारे में आपको बता देते हैं। ये चार पांच जो प्रजातियां हमने किसान दोस्तों चयन किया है, ये सभी की सभी आपको 130 से 135 दिन में पककर तैयार होने वाली किस्में हैं, यानी मध्यम अवधि की किस्में हैं। सभी की उपज लगभग 25 कुंतल तक आपको प्रति एकड़ मिल जाएगी और सभी की सभी किस्मों में आपको 3 से 4 पानी लगाने की आवश्यकता पड़ेगी। सभी रोगरोधी प्रजातियां हैं और सभी जो है अच्छा उत्पादन देने वाली प्रजातियां हैं। महिको की एक प्रजाति है जो आपको या देर से बुआई करते हैं वो ज़रूर पसंद आएगी, तो उसकी भी जानकारी आपको हम इस वीडियो में देंगे। तो दोस्तों, आपको यहाँ पर सबसे पहले जो हम बता रहे हैं वो महिको की ही mahyco goal नाम की किस्म है जो अलग अलग दो पैकिंगों में आपको मिलती है। एक पैकिंग पर अंग्रेजी में mahyco goal लिखा हुआ मिलेगा, दूसरी पैकिंग पर हिंदी में mahyco goal लिखा हुआ मिलता है, लेकिन बीज में कोई फ़र्क नहीं है, एक ही बीज है लेकिन अलग अलग पैकिंग बनाई है। ये किस्म जो है 130 से 35 दिन में पककर तैयार हो जाती है। 25 कुंतल तक आपको अधिकतम पैदावार मिल जाएगी, तीन चार सिंचाइयों की आवश्यकता पड़ेगी। इसके अतिरिक्त दोस्तों जो महिको की दूसरी किस्म है जिसका नाम है महिको मुकुट, और महिको मुकुट नाम की प्रजाति जो है जिसकी आप लेट बुआई कर सकते हैं, जो 110 से 115 दिन में ही पककर तैयार हो जाती है। लगभग 20 से 22 कुंतल तक आपको अधिकतम पैदावार प्रति एकड़ मिल जाएगी। और इसकी पौधे की लंबाई जो है 115 सेंटीमीटर तक हो जाती है, यानी काफ़ी लंबाई पौधे की हो जाती है। लेकिन अच्छी किस्म है, देर से बुआई यदि आप करना पसंद करते हैं, देर से बुआई करना चाहते हैं तो इस प्रजाति का भी आप चयन करके बुआई कर सकते हैं। अब दोस्तों इसके साथ साथ श्रीराम कंपनी की जो एक प्रजाति है जो काफ़ी फेमस हुई है, इसका नाम है sri ram super 303। और इस किस्म की बुआई करना किसान आज काफ़ी पसंद करते हैं क्योंकि ये भी मध्यम अवधि की पकने वाली किस्म है, 130 से 35 दिन में तैयार होती है। अधिकतम पैदावार इसकी भी 24 से 25 कुंतल तक मिल जाती है और ये mahyco goal के समान बाकी सभी स्थितियां हैं और समान परिस्थितियों में इसकी भी बुआई कर सकते हैं। पूरे भारत में इन प्रजातियों की आप बुआई कर सकते हैं। इसके साथ साथ दोस्तों एक और प्रजाति है जिसके बारे में आप ज़रूर जानना चाहेंगे, जिसका नाम है टाटा कंपनी की रील टेन। और यह भी कंपनी की अच्छी प्रजाति है, अच्छी कंपनी की प्रजाति है। इसकी भी पकने की अवधि 130 से 135 दिन में है। लगभग 100 दिन में इसमें भी बालियां निकल आती हैं और श्रीराम सुपर में भी 100 दिन में बालियां निकल आती हैं। 25 कुंतल तक आपको इससे भी पैदावार मिल जाएगी। और ये सभी की सभी प्रजातियां भूरा और पीला रतुआ रोगरोधी प्रजातियां हैं। तो किसान दोस्तों यदि आप रिसर्च यानी हाइब्रिड बीज की बुआई करना चाहते हैं तो निश्चिंत होकर इसमें से कोई एक प्रजाति आपको मिल जाए उसकी बुआई कर सकते हैं। लेकिन देर से यदि आप बुआई करना चाहते हैं तो आप महिको की मुकुट किस्म का चुनाव करके बुआई कर सकते हैं। निश्चित ही आपको अच्छा उत्पादन मिलेगा और यदि परिस्थितियां सही रहीं तो आप 25 कुंतल तक उत्पादन ले सकते हैं। दोस्तों यदि आप इन किस्मों के बारे में या अन्य किस्म के बारे में और डिटेल से चाहते हैं तो कमेंट बॉक्स में हमें ज़रूर बताइए। किसान दोस्तों जय हिंद, जय भारत, धन्यवाद।